हेलो दोस्तों, मैं जयकांत सैनी स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल BharatIQ में। तो हम डिस्कस कर रहे हैं दैनिक भास्कर एंड rajasthan patrika 19 एंड 20 जनवरी। तो बने रहिए इस वीडियो में साथ अंत तक। This lot to know and lot to discuss. तो आइए शुरू करते हैं आज का डिस्कशन। सबसे पहले आप सभी को गुरु नानक जयंती की हार्दिक बधाइयाँ। आज 20 जनवरी है और आज है गुरु नानक जयंती। तो ये सिखों के प्रथम गुरु थे, ये आपको पता होना चाहिए। गुरु नानक जी थे, ये सिखों के फर्स्ट गुरु थे। तो ये इंपॉर्टेंट चीज़ है, इनके बा-, इसके बारे में आपको आइडिया होना चाहिए। तो आप सभी एंजॉय कीजिए गुरु नानक जयंती को। अब ये कल की न्यूज़ है 19 जनवरी की, तो यहाँ देख लेते हैं क्या न्यूज़ है ये। तो ये बात की गई है, निजता प्रभावित होती है तो डिलीट कर दें व्हाट्सअप। ये किसने बोला है? दिल्ली हाई कोर्ट ने बोला है ये कि यदि आपकी, आपको पता होगा व्हाट्सएप को लेके काफ़ी ज़्यादा चर्चाएं चल रही हैं कि व्हाट्सएप जो अपनी पॉलिसी लेके आया है वहाँ पे कहीं ना कहीं आपकी जो प्राइवेसी है उसका हनन देखने को मिल रहा है। व्हाट्सएप जो नई पॉलिसी लेकर के आया है, तो अब वहाँ पे चर्चाएं ये चल रही हैं, उसको लेकर के किसी ने दायर की है याचिका दिल्ली हाई कोर्ट के अंदर। तो दिल्ली हाई कोर्ट ने साफ साफ बोल दिया है कि यदि आपकी प्राइवेसी यहाँ पे प्रभावित हो रही है, उसका हनन हो रहा है, तो आप व्हाट्सएप को डिलीट कर दीजिए, ये बोला है। तो बड़ा ही अजीब, अ, बयान है ये, हालांकि पर ठीक है, दिल्ली हाई कोर्ट ने दिया है तो सर आंखों पे है, माननीय है। तो अब यहाँ पे निजता की जो बात आती है, इसके लिए एक इंपॉर्टेंट केस निकल के आया था, राइट टू प्राइवेसी। आप समझिए, राइट टू प्राइवेसी एक केस आया था, के एस पुट्टास्वामी केस, बहुत ही इंपॉर्टेंट केस है ये। तो के एस पुट्टास्वामी जो केस आया था, ये आया था 2017 में। यहाँ पर बात निकल के आई थी इस केस के अंदर कि राइट टू प्राइवेसी अनुच्छेद 21 के तहत माना जाना चाहिए और इसका अधिकार होना चाहिए भारत के लोगों को। तो इस केस के संबंध में आपको जरूर पता होना चाहिए, क्योंकि व्हाट्सएप के संबंध में निजता की बात चल रही है। तो यहाँ पे ये केस इंपॉर्टेंट हो जाता है, के एस पुट्टास्वामी केस 2017 में, जो कि राइट टू प्राइवेसी का आपको अधिकार देता है अनुच्छेद 21 के तहत कि हर व्यक्ति को अपनी प्राइवेसी का राइट है। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ है इसके संबंध में, ये आपको पता होना चाहिए। ये बात की गई है सोमनाथ ट्रस्ट की। तो यहाँ पे सोमनाथ ट्रस्ट जो है उसका अध्यक्ष बना दिया गया है पीएम मन, पीएम मोदी जी को। तो मोदी जी को, पीएम नरेंद्र मोदी जी जो है हमारे, उनको इस ट्रस्ट का अध्यक्ष बना दिया गया है। तो देख लेते हैं कुछ इंपॉर्टेंट और फैक्ट इसके संबंध में। सोमनाथ मंदिर भारत में 12 ज्योतिर्लिंगों से, 12 ज्योतिर्लिंग है भारत के अंदर, उनमें से प्रथम है सोमनाथ मंदिर। तो ये इंपॉर्टेंट हो जाता है इसीलिए। और इस मंदिर पर 1024 में महमूद गजनी ने आक्रमण किया था, इसलिए भी ये फेमस रहा है। काफ़ी ज़्यादा यहाँ से लूट मार मचाई थी ये जब, अ, महमूद गजनी ने उस समय पे। तो उस समय के शासन का ना, शासक जो है उनका नाम भी पूछा जाता है, तो इनका नाम है भीम प्रथम। तो भीम प्रथम है इनका नाम। अब आप मेरे को ये बताइए कि सोमनाथ मंदिर किस जिले के अंदर है, गुजरात के अंदर, ये मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइए। और ये कुछ फैक्ट हैं तो उनको आप देख लीजिए।
ये बात की गई है सड़क सुरक्षा में Rajasthan अव्वल मिले राष्ट्रीय अवार्ड। तो यहाँ पे बात की गई है Rajasthan रोडवेज को रोड सेफ्टी अवार्ड से नवाजा गया है। तो ये इंपॉर्टेंट न्यूज़ है Rajasthan के लिए कि इसे रोड सेफ्टी अवार्ड से नवाजा गया है। और अभी इस समय आ, सड़क सुरक्षा, यातायात सुरक्षा कुछ करके जो वीक चल रहा है अभी, इन दिनों चल रहा है वीक, तो वो भी है। और यहाँ पे अवार्ड भी मिल गया है Rajasthan रोडवेज को, से, रोड सेफ्टी अवार्ड इसको मिला है। तो ये दिया गया है केंद्रीय सड़क एवं परिवहन मंत्री नितिन गडकरी जी को द्वारा। तो ये भी आपको नाम पता होना चाहिए, केंद्र में सड़क एवं परिवहन राजमार्ग मंत्री कौन है, तो इनका नाम है नितिन गडकरी। ये बात की गई है कि माछिया जैविक उद्यान, इसका संबंध है जोधपुर से। तो ये तो मैं काफ़ी बार चर्चा भी कर चुका हूँ, तो ये तो अब आपको रट गया होगा कि माछिया जैविक उद्यान कहाँ पर है, तो जोधपुर जिला के अंदर है। तो यहाँ बात की गई है कि करोड़ों की आय देने वाला माछी जैविक उद्यान जो है, यहाँ पे कई सारे अभी जो कर्मचारी हैं, अधिकारी हैं, उनकी अभी कई सारे पद यहाँ पे खाली पड़े हुए हैं, तो उनको भरने की बात इसमें की जा रही है न्यूज़ के अंदर। तो ये कुछ चर्चाएं की गई हैं माछी जैविक उद्यान के संबंध में। ये बात की गई है प्राध्यापक संस्कृत शिक्षा की काउंसलिंग शुरू हो चुकी है, तो ये आप देख लीजिए, जिसके संबंध में भी ये न्यूज़ रेलेवेंस रखती है। तो यहाँ बात की गई है RpSC की तरफ से सोमवार से प्राध्यापक संस्कृत शिक्षा प्रतियोगी परीक्षा 2018 में जो आयोजित की गई थी, उत्तीर्ण अभ्यर्थियों की काउंसलिंग स्टार्ट हो गई है। तो आप इसके लिए आवेदन कर सकते हैं, अपना आप तैयारियां कर सकते हैं। तो अभ्यर्थियों ने शैक्षिक एवं प्राशैक्षिक दस्तावेजों की जांच कराई, विषयवार काउंसलिंग 25 जनवरी तक होगी, यानी कि ये काउंसलिंग 25 जनवरी तक की जाएगी। तो ये न्यूज़ यहाँ पर है RpSC की तरफ से। ये बात की गई है सवाई का समृद्ध इतिहास, तप त्याग व शौर्य का गवाह। तो ये बात की जा रही है सवाई माधोपुर की। तो यहाँ देख लेते हैं, सवाई माधोपुर की स्थापना जयपुर के महाराज सवाई माधो सिंह जी के द्वारा की गई थी। तो आप समझिए सवाई माधोपुर, तो आप यहाँ से नाम याद रखिएगा कि सवाई माधोपुर, तो इसकी स्थापना सवाई माधो सिंह जी के द्वारा की गई है, जो कि जयपुर के महाराज थे। और कब की गई है, तो ये की गई है 19 जनवरी 1763 को की गई है, राइट, 19 जनवरी 1763 को। जयपुर की स्थापना इससे पहले हुई थी। अब मेरे को आप कमेंट बॉक्स में ये बताइए कि वो किस वर्ष हुई थी और किसके द्वारा जयपुर की स्थापना की गई थी, ये मुझे आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइए। ये बात की गई है नासा ने दिखाई न्यूट्रॉन स्टार की तस्वीर, ये वायरल हो गई है। तो ये क्या है कि न्यूट्रॉन स्टार है जो कि सूरज से भी बहुत बड़े होते हैं ये स्टार, आपको पता है तारे सूरज से बड़े होते, ये कुछ तारे हैं जो कि सूरज से भी बड़े हैं, तारे काफ़ी दूर होते हैं, तो आपको पता है कि वो बहुत ही छोटे दिखाई पड़ते हैं हम जब पृथ्वी से उसको देखते हैं। तो यहाँ पे नासा ने न्यूट्रॉन स्टार की रंगीन व चमकती तस्वीर साझा की है लोगों के साथ, जो कि वायरल हो गई है। इसकी मतलब ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर ये वायरल हो गई तस्वीर। तो ये बात की गई है न्यूट्रॉन स्टार के बारे में। तो ये कुछ न्यूज़ थी नासा की तरफ से।
ये आज की खबर है, यानी कि 20 जनवरी की। तो यहाँ पे पद्म विभूषण डॉक्टर वी शांता जी का निधन हो गया है। बहुत ही फेमस पर्सनैलिटी थी ये, ऑन्कोलॉजिस्ट थी ये। ये वर्ड याद रखिएगा, ऑन्कोलॉजिस्ट यानी कि कैंसर विशेषज्ञ बोलते हैं। ऑन्कोलॉजिस्ट कई बार पूछने को आता है वन वर्ड में ये, जो <clears throat> सॉरी जो इंग्लिश लैंग्वेज के एग्जाम्स होते हैं वहां पे ये टर्म पूछी जाती है ऑन्कोलॉजिस्ट क्या होता है। तो ऑन्कोलॉजिस्ट का मतलब होता है कैंसर विशेषज्ञ। तो 93 वर्ष की उम्र में इनका निधन हो गया है। तो बहुत ही फेमस पर्सनैलिटी हैं डॉक्टर शांता जी जो हैं, और पद्म विभूषण से सम्मानित ये व्यक्ति हैं, तो इसलिए इंपॉर्टेंट हो जाती है। ये बात की जा रही है यूएसए के बारे में, महाशक्ति है दुनिया की। तो आज इंपॉर्टेंट दिन है वहाँ पे, जो बाइडेन साहब जो हैं वहाँ पे आज शपथ ग्रहण समारोह होगा। 20 जनवरी आज दिनांक है, यूएसए के अंदर ये शपथ लेंगे। और अब आज के बाद देखने को मिलेगा वर्ल्ड ऑर्डर में क्या क्या चेंजेस आते हैं, क्योंकि बिल्कुल ही उलट पॉलिसी रहेंगी जो बाइडेन की, जो कि डोनाल्ड ट्रंप के द्वारा पॉलिसीज बनाई गई थी पूरी दुनिया को लेकर के, अपनी कंट्री को लेकर के। तो बहुत कुछ नया चेंज देखने को मिलेगा आने वाले समय में। तो ये कुछ चर्चाएं इस एडिटोरियल में की जा रही हैं महाशक्ति के बारे में, क्या क्या चीज़ें होने वाली हैं आगे के समय में। तो हम देखते रहेंगे न्यूज़ में, जो भी चीज़ें इंपॉर्टेंट होती जाएंगी आगे धीरे धीरे। ये आ, बात की जा रही है भारतीय टीम ने ब्रिस्बेन ब्रिस्बेन ऑस्ट्रेलिया के अंदर है, तो आयोजित हुई थी टेस्ट सीरीज को जीत लिया है। तो ये कई वर्षों के बाद इन्होंने जीता है, तो इंपॉर्टेंट हो जाता है। गाबा में बत्तीस साल बाद ये ऐसा हुआ है कि मेजबान वहाँ पे हार गए हैं। मेजबान का मतलब है कि ऑस्ट्रेलिया ने इसे आयोजित कराया था, तो वो वहाँ पे हार गए हैं और इंडिया वहाँ पे जीत गया है। ये दो एक से जीत गया है सीरीज को। तो इंपॉर्टेंट इसलिए भी है क्योंकि यहाँ पे कोई ज़्यादा फेमस प्लेयर्स नहीं थे भारत के, तभी भी ये टेस्ट सीरीज को जीत गए हैं ब्रिस्बेन के अंदर, तो इसीलिए बड़ी न्यूज़ है ये, तो आपको इसके बारे में आइडिया होना चाहिए। ये बात की गई है सिंधु घाटी को लेकर के कुछ सिंधु घाटी सभ्यता जो है उसको लेकर के शोध किया जा रहा है, किया गया है, मतलब पुराने समय से चल रहा है कुछ शोध बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी और यूनिवर्सिटी ऑफ कैम्ब्रिज के द्वारा। तो यहाँ पे ये बताया गया है कि जो सिंधु घाटी सभ्यता है वो आर्यों के आक्रमण के कारण खत्म नहीं हुई थी, वो हुई थी 200 साल तक पड़ी थी भीषण गर्मी। वहाँ पे बहुत तगड़ी गर्मी पड़ी थी उस समय, जिसके कारण सिंधु घाटी सभ्यता खत्म हो गई, नष्ट हो गई। तो इस प्रकार की कुछ बातें इसमें बताई गई हैं। अब आप मेरे को कमेंट बॉक्स में ये बताइए सिंधु घाटी सभ्यता का जो टाइम पीरियड है वो मुझे आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइए कि इसका क्या टाइम पीरियड रहा है सिंधु घाटी सभ्यता का। ये बात की गई है दैनिक भास्कर की न्यूज है यहाँ पे। तो Rpsc ने प्रेस विज्ञप्ति जारी कर दी है ACFExams को लेकर के। तो ये ACFExams का आयोजन संभागीय मुख्यालयों पर, जो जिला मुख्यालय है संभागीय, वहाँ पे आयोजित होगी 18 फरवरी से लेकर के 20 फरवरी व दिनांक 22 फरवरी से लेकर के 26 फरवरी तक। तो ये इस प्रकार से परीक्षा चलेगी। तो आप जो भी इससे संबंधित हैं आप देख सकते हैं, तो आप इसके लिए तैयार तैयारी कर लीजिए अपनी, अच्छे से कमर कस लीजिए। तो ये आने वाले समय में फरवरी में भी होने वाली है, यानी कि अगले महीने।
ये बात की जा रही है REET 2021 जो भर्ती है काफ़ी बड़ी भर्ती है Rajasthan के अंदर। तो यहाँ पे हाईकोर्ट के अंदर याचिका दायर की गई कि REET के अंदर जो लेवल वन है इसमें बीएड धारी जो डिग्रीधारी हैं उनको शामिल क्यों नहीं किया जा रहा है। तो यहाँ पर हाईकोर्ट ने केंद्र सरकार और राज्य से इसको लेकर के जवाब मांगा है कि क्यों उनको क्यों बीएड धारियों को इसमें शामिल नहीं किया जा रहा है। तो ये चर्चाएं कुछ चल रही हैं, देखते हैं आने वाले समय में क्या डिसीजन रहता है हाईकोर्ट का इस चीज़ को लेकर के। ये बात की जा रही है जूनियर लीगल ऑफिसर। तो जूनियर लीगल ऑफिसर के इंटरव्यू अब एक फरवरी से स्टार्ट होने वाले हैं। पहले ये 28 जनवरी से होने वाले थे, लेकिन इनको पोस्टपोन करके अभी एक फरवरी इनकी डेट कर दी गई है। तो जो भी व्यक्ति इसमें एग्ज़ाम को पास करके आ गए, इनका इंटरव्यू है, तो आप एक फरवरी को इसके लिए तैयार रहिए। आपका इंटरव्यू एक फरवरी को कंडक्ट कराया जाएगा RPSC के द्वारा। ये बात की जा रही है पी नोट्स की। तो पी नोट कई बार टर्म पूछ ली जाती है, इकोनॉमी संबंधी प्रश्न बन जाते हैं यहाँ पे। पी नोट क्या होता है, इसका फुल फॉर्म होता है पार्टिसिपेटरी नोट। पार्टिसिपेटरी नोट का मतलब ये है कि जो शेयर बाजार होता है, शेयर मार्केट जो होता है, वहाँ पे किसी को यदि इन्वेस्टमेंट करना है तो वो पार्टिसिपेटरी नोट्स का प्रयोग कर सकता है, उपयोग कर सकता है वहाँ पे इन्वेस्टमेंट करने के लिए। जो फॉरेन पोर्टफोलियो इन्वेस्टमेंट होता है वहाँ पे भी इस प्रकार की चीज़ें इस्तेमाल की जाती हैं। तो आप समझिए शेयर बाजार से संबंधित है पार्टिसिपेटरी नोट, इसके थ्रू आप अपना इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं शेयर बाजार के अंदर। तो ये इंपॉर्टेंट टर्म है, कई बार आपसे ये पूरा इसका नाम ही पूछ लिया जाता है कि पी नोट क्या होते हैं, तो आपको पता होना चाहिए। पार्टिसिपेटरी नोट यानी कि पार्टिसिपेट करना, आप पार्टिसिपेट करना मार्केट के अंदर, आप इन्वेस्टमेंट कर रहे हो इसके थ्रू। तो मुझे आशा है कि वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। यदि वीडियो अच्छा लगा है तो ज़्यादा से लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करें। आप मुझे अपने सुझाव कमेंट बॉक्स में या मुझे ईमेल भी कर सकते हैं। इसी के साथ धन्यवाद, मिलते हैं अगली वीडियो में।